Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum. MSc final year zoology के एग्ज़ाम सबको पता होगा कि छः अगस्त से शुरू होने हैं। आज का दिन है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई, यानी कि एग्ज़ाम को बारह दिन बचे हुए हैं और बारह दिन में भी मैक्सिमम लोग यही करते हैं कि चार से पाँच दिन लास्ट के जो होते हैं उसमें जो फर्स्ट पेपर होगा उसी की प्रिपरेशन करेंगे, यानी कि उस पाँच दिन को निकाल दे तो हमारे पास में सेवन डेज बचते हैं, यानी कि एक वीक बचता है। तो एक वीक में हम सारे सब्जेक्ट यानी कि छः पेपर होने अपने, तो छः पेपर का प्रिपरेशन कैसे करेंगे? तो छः पेपर का प्रिपरेशन हम Science Workshop के साथ में करेंगे। हम seven days daily videos upload करेंगे और आ, कुछ टॉपिक्स हम देखेंगे जो कि हमें डेली प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो गाइज़ फर्स्टली क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए आपका वन वीक प्रिपरेशन के लिए? वन वीक में आपको छः पेपर जो है वो प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। देन लास्ट में जो तीन या चार दिन का गैप आता है उसमें तो सिर्फ रिवाइज हो पाता है और कुछ नहीं होता। तो गाइज फर्स्टली क्या हो, क्या है कि फर्स्ट पॉइंट है कि आपको रिवाइज़ करना है अपने जो भी पहले पढ़ा हुआ है, अभी से पहले जो भी पढ़ा हुआ है वो सबका सब जहाँ भी है, नोट से पढ़ा है या फिर शॉर्ट पेपर से पढ़ा है या फिर बुक से पढ़ा है, जहाँ से भी पढ़ा है आपने, तो वो आपको रिवाइज़ करना है, ठीक है। देन नेक्स्ट पॉइंट है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो देखने हैं और उन पे ज़्यादा फोकस करना है। जब वो क्लियर हो जाए तो हम आएंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे, तो उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे फोकस करेंगे। और इस तरह से फर्स्टली हम नोट्स या फिर बुक्स या फिर शॉर्ट पेपर से जहाँ से भी हमने पढ़ा है जो पहले का वो रिवाइज़ करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करेंगे एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो गाइज़ फर्स्टली आज का जो दिन है, आज हम, मैंने यहाँ पे आपको, आप होमवर्क समझ सकते हो या फिर एग्ज़ाम प्रिपरेशन लेके समझ सकते हो, कुछ भी समझो, लेकिन आपको है ना पेपर फोर्थ जो है अपना tools and techniques in biology, इसमें मैंने यहाँ पे कुछ टॉपिक्स डाले हैं और ये आज ही आपको प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो फर्स्ट टॉपिक है अपना रिजॉल्विंग पावर, सेकंड टॉपिक है फेज कंट्रास्ट माइक्रोस्कोपी, थर्ड जो टॉपिक है वो फ्लोरोसेंस माइक्रोस्कोपी, सैम यानी स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी, फोर्थ है टैम यानी transmission electron microscopy. So guys ये जो टॉपिक है ये आज के ही दिन आपको प्रिपेयर करने हैं और इसके अंदर में भी हमें कौन से पॉइंट कवर करने हैं, तो ये आपको पॉइंट कवर करने हैं। अगर फेज कंट्रास्ट माइक्रोस्कोपी हो गया, फ्लोरोसेंस हो गया, सैम हो गया, टैम हो गया, इसके अंदर इसका प्रिंसिपल क्या है, इसका प्रोसीजर क्या है, हाउ इट्स वर्क, यानी कि वो कैसे काम करता है। थर्ड पॉइंट है रे डायग्राम। रे डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कोई क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, लाइक फेज कंट्रास्ट माइक्रोस्कोपी आ गया, तो उसके अंदर आप रे डायग्राम नहीं बनाओगे तो एक आ, मतलब मार्क्स कम काटने का ज़्यादा चांस हो जाता है। अगर आप रे डायग्राम बना देते हो ना, किसी भी टॉपिक में आप डायग्राम बना लेते हो तो उसके उससे आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो उसके अंदर, ठीक है। तो डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हो सके तो हर एक क्वेश्चन में आप डायग्राम बनाने की कोशिश करें उससे रिलेटेड जो है वो, ठीक है। जो नेक्स्ट टॉपिक है इसके अंदर नेक्स्ट पॉइंट हम कवर करेंगे advantage and disadvantage, and next है एप्लीकेशन, ठीक है। तो ये जो ये जो one two three four five points हैं, ये इन सारे टॉपिक्स में आपको क्लियर कवर करने हैं। Phase contrast microscopy, fluorescence microscopy, SEM और टैम, ठीक है। तो गाइज़ ये जब प्रिपेयर कर लो तो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपने प्रिपेयर कितने टॉपिक्स कर लिए इसमें से, और इनफैक्ट सारे ही करने हैं आज के आज ही, क्योंकि चारों पांचों टॉपिक है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, कोई भी टॉपिक एग्जाम में आ सकता है। So thanks guys, I am waiting for your comments. Thank you.